इस वीडियो में मेरा आज का टोपिक है मायोमा, यूटेन फवर्बुरेड ये बच्चे ज़ने गाटे आज कल देखा ये जा रहा है कि सो में से पैंटिस महिल आएं इस रोक से पीडित हैं और आज कल देखा ये भी जा रहा है कि आज के लड़किया भी इस रोक्षिपीड यह जिनकी अभी तक शादी भी नहीं होई है जब हम इसके ट्रीटमेंट के लिए बड़े इस्पिताल में जाते हैं तो सरक इसका एक ट्रीटमेंट बताता हैं ऑपरेशन अब ओपरेशन के लावा हम इसका क्या रीटमेंट कर सकते हैं क्या ये पर्मानेंट खतम हो सकता है आज हम इसे के बारे में चार्चा करेंगे तो दोस्तो मैं रामें डॉक्टर पृतिक चुहान और अभी तक आपने चलन सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल बटन दबा कर आप ये चलन सब्सक्राइब कर लिजिए क्योंकि मैं आपके लिए रूज इसी तरह की वीडियो लाता रहूंगा वीडियो में बच्चे दाने गाट पर आगे चरचर शुरू करने से पहले मैं आपको कुछ पेशन की वीडियो दिखा देना चाहता हूं कि जिनको पहले फाइब लोट था और अब उनको फाइब लोट नहीं है फाइब लोट के साथ में और भी उनको बहुत सारे परिशानिया थी अब वो भी नहीं है उनको मैंने क्या medicine दी, medicine selection करने का क्या तरीका था और कितने समय में उनकी 5-0 खतम हो गई है या बच्चे दने गाट खतम हो गई है ये भी हम इन वीडियो में देखेंगे वीडियो जो बनाए गई है वो patient की सहमती से ही बनाए गई है ताकि जो बागी लोग जो इस लोग से पीडित हैं उनको भी थोड़ी मदद मिल सके तो दोस्तों जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि हमपैथी दबा का चयन लक्षणों के दार पर ही किया जाता है अगर आपके लक्षणों दबाई से नहीं मिलेंगे तो दबाई काम नहीं करेगे यही कारण है दोस्तों कि आजकल इंटरेट पर बहुत सारी वीडियो पढ़ी हैं जिसमें हम बहुत सारे होँपैथी कंबिनेशन बताते हैं कि आप यह कॉम्बिनेशन लीजिए ददद स्मूल लीजिए और फायरोड़के खतम हो जाएगी या फ्रेक्सिनस अमेरिकाना लीजिए या और अम्यो नाइट्रेट्रेटम लीजिए या बहुत सारे दबाई हैं जो कि अलग-अलग यूट्यूब चैनल आपको बताते हैं लेकिन मैं आपको बताऊंगा कि यह दबाई यह काम क्यों नहीं करती हैं क्योंकि दोस्तों हमपैथी का सिंपल सिध्धानत है एक बहुत ही साधर्ण से सिध्धानत है कि जब तक आप मैडिसन के लक्षणर रोगी के लक्षणर से मैच नहीं करेंगे कोई भी दबाई काम नहीं करेंगी वो चाहे दबाई कितनी भी महंगी हो या कितनी भी सस्ती हो वो चाहे मैडिसन जर्मनी के हो या चाहे मैडिसन इंडियन हो वो आपके उपर काम नहीं करेगे और हाँ अगर आपके लक्षण मिल गए है तो वो चाहे दवा इंडिया बन रही हो या चाहे जर्मनी बन रही हो वो 100% आपके उपर काम करेगे हाँ लेकिन दवा और इंगर होना चाहिए तो चलिए हम चलते हैं वीडियो के तरफ जो शुरू साब बताईए जब से शुरू से आपको जब बच्चे नहीं हो रहे थे तब क्या कर आपको दिक्कत आया थी और जब मेरे पास आथी फिरका बताईए जब आपको पास है यिए बच्चेदानी कहा है। जब से यह बच्चे नहीं हो पिसे गाट अच अचाह गाटे भी तुछैटी साहिटी हैं आपके लगाट पी तो हमांपी थी उसने काहां थी आपको सिदलने कितनी बड़ी गाट दि didn't है चुप जोटा नहीं किस नहीं किस ने बतायी जोटा बेल deprived इस ने बताया थिए अच्छ तो उसने आपको बताया से निएगट अच्छा तो फिर क्या किया उसने फिर क्या इलाज के लिए बताई तो फिर महीना आपको होना बंद हो गया ता तो फिर उन्होंने क्या कहा था क्योंकि गांट होगा तो सिर्फ सभी लोग उप्रेशनी बताता है तो वहां पर आपने कितने समय आपने एक साल अच्छा तो फिर आपको यहां का पता किसे ने बताया ने देवार नहीं आपको बच्चों की वज़ें आपके आपको अच्छा तो तो तब मैंना उन्होंने इजिकाता था था कि तो फिर आप मेरे पास आई यह तो पहले पेपर है ना आपका परचाद को भी दोबारा दो नहीं बना यह पेपर आपका 31 अगस्त का है 21 अगस्त दोहजार सत्रा तो आपका मलों 21 अगस्त मतलब आखरी महीने के आखरी तारी गिया सितमबर अक्टूबर नवंबर दिसमबर जन्वरी फरवरी आज फरवरी का लास्त है आज 28 तारी के फरवरी गी तो लबक 6 महीने का आपका मेरे लाज चला और आप कहरें कि दो म जाने निखा और पर जोटी तो मैंने आपसे बहुत सावाल वह से पूछे जसे मेरे आपसे पूछा कि आपको सबने कैसे हैं तो मने लिखा कि मुझे बीमारी के सबने आता है और कुछ बुरा होने वाला है सपने आता है कि ॐअ और क्या बताया था आपको बच्चों को इस अजला आते थैसा अजलें कब दवाई देने के बाद में पुझाने के खान नहीं आदे है कि यह बन लड़की हुई पिर एक आट-दस दिन के वाद फिर यह दिखा दिया कि रड़का हुआ है तो बच्चे थे वो सब हैल्दी थे बिमार तो दिखाने दे कि बच्चा बिमार है बच्चा सब हैल्दी था अजु लड़की है कि इस महिला को बहुत सारे ड्रीम्स भी आते थे जो कि नहीं आने चाहिए रगुलर ड्रीम्स आते थे तो चलिए अब मैं लिए चलता हूँ आपको अपने लैप्टोप के तरह जिसमें हमारा एक बहुत यह अच्छा सौफिर पड़ा है जो कि बहुत मरत करता है हमारी मैडिस मैड़िस्न के अच्छण में और सेबसे हम इजरी पीशिंट की मैडिसीन फैंड कर सकते हैं तो चलिए देखते हैं कि हमने इस महिला को कि मकलेशिवों को लिए और किन लिए और हमें दवाए दे यह हें हमारा होंपैथिक मेडिक ररक्सपरिट सिस्टेम को दुप्रा हम पे दिजीज के तो चलिए हम इसमें ढूंगते हैं डिजीज पेशेंट को बीमारियों के सपने आना ड्रेम्स डिजीज चलिए हम इसको अनलसिस पर यहां लगा देते हैं जैसे कम देखने हैं इसमें 50 मेडिसन है दूसर दिम था उसका फिनरल देखना दूसर इस तरह के सपने किसी को नहीं आते हैं तो हमारा मेडिसन का जो में थीम यह थी हमारा जो पेशेंट का में थीम यह थी कि उसको इस तरह के सपने आते थे और वो हमेशा इनी चीज़ों के बारे में सोचते रहते थी दूसरा इसका यह था कि आप्व दिसको फज़ने नहीं हो रहा हैं इसलिझा से हजबंडो को कर रहे हैं कि यह सेकंडनी रॉप्षिंट कि उसको प्याद नहीं किया जा रहा है कि सबų नियूम प्यार चोर दिया है। चलिए दीन हम यह भी लगा देते हैं कि धीनद यह मंसर्णा फ़मीं और चोथा जो उसका में सिम्टम था पेशिंट का वो ये था कि जो पीरिट्स को जो फ्लो होता था यानि मैंसेस पर फ्लो होता था वो सिर्फ रात को होता था मतलब जब वो सोती थी तभी फ्लो जादा होता था और दिन में फ्लो बिल्कुल ना की बराबर होता था चलिए यह बहुत ही करेक्टर से शिम्टम है जो कि जल्दी से किसी फिमेल के अंदर नहीं मिलता है चलिए हम ढूनता है मैंसिस जर्नल स्लिप अउनली डूरिंग तो सिर्फ इसमें एक ही मेडिसिन है एक ही मेडिसिन है क्योंकि यह बहुत ही अजीब सिम्टम है पिशेंट के अंदर के स्रिफ नींद के समय ही उसको पिरेट्स का फ्लो होता है तो हम यह सिम्टम्स ले रहे हैं अदर्वाइज इसको नहीं लेते जल्य जलसे जला ड़ाते हैं तो हम देखते हैं हमेडिसिन है Magnesium कर वह हमारे डृ finerिंस को भी कवर कर रही है हमारे पेशन की फिलिंग को भी कवकर कर रही है और हमारे सली प čले अ हम स्लिभ Waterived यह बहुत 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 इजी है दोस्तों इकरना बहुत इजी है चलिए फीमेल के बारे में पढ़ रहता है फीमेल मैंसेस फ्लो मॉर पर फूस अट नाइट यह कैपिटल लेटर में लिखा वा रहा है चुछ कि यह बहुत मार्क है इस मेडिसन है नौट और अनली दूरिंग स्लीप सीजर्स वाइल वाकिंग मतलब कि चलते हुए या कहना चाहिए कि जब वो उठती है जब दूर दिन घर में चलती फिरती है तो सीजर्स मतलब बंद हो जाता है लुक्त जाते है इसमें अब दिखनें भूंतों यह फिमिल के मैयमा या ऐस वारभ यह नहीं है चली आधह कि क्या यह मेडिसें मायूमा या फायब्र लोग कवर कर रही है ऐस दिमे तूमर यहां से हम से मेडिसन चुरू तो जैसा कि हम दोस्ते देखिने कि यह मेडिसन फाइब रोड़िया मायमा में कवर नहीं कर रही है तो चली अब इसको लगाते है एनलेसिस पर नहीं ृ इत मेडिसिन ने यहां कवर नहीं किया है तो देखिए दोस्तो जो अब इससे हमें क्या चीज़ सिखने को बिलिए कि अगर हम सिर्फ बीमारी के नाम पर ही मैडिसिन देंगे तो वो काम नहीं करती गए या वो काम करेगी या नहीं इसके लिए हम बिल्कुल भी शूर नहीं है लिकिन हाँ अगर हम पिशेंट के अग्जेट लेंट सिम्टम माइड के सिम्टम उसके ड Colonel्स की इअग मैडिसिन देंगे तो आगका हुए भाल या मा या मा या ए ट्यु जड़ को इभी विमारी हो ऊसका एट्ट महों्त कि क और दे चतना विल्षाटन तो मेडिसिन देने के बाद पिशेंट के ड्रीम्स भी गायब हो गए और शरीर के अंदर जो फाइब्रोइट था बच्चे दने के गाट थी वो भी खतम हो गई और पिशेंट को चार महिने के भीतर कंसीड भी हो गया तो ड्रीम्स जो होते हैं हमारे शरीर के बहुत डीपेस्ट लेर के सिम्टम होते हैं इन से deep कोई चीज नहीं होती है अब मेंसे कुछ लोग सोच रहे होंगे कि जैसा कि हम रात को सोचते हैं वैसा ही हमें सपनों में आता है तो दोस्तों सिर्फ तो आपके लिए मैं सिर्फ इतना ही कहूंगा कि कई बार हमें ड्रीम्स वो देखते हैं जो की फ्यूचर के होते हैं कई बार हम ड्रीम्स में कुछ देखते हैं जो की फ्यूचर में हो जाता है तो वो थो हम सोच के नहीं सोते हैं तो ड्रीम्स की अपनी अपनी लेयर होती हैं इसकी चर्चा में वीडियो के अंत में करूँगा बहुत इंट्रेस्टिंग है वीडियो को अंत तक देखे और अंत तक सुनिए फाइबरोईड एक बहुत सुपरफीशल सिम्टम है जैसे कि पिछली वीडियो में डॉक्टर आचल ने आपको डेस्क्राइब किया कि बरवेरिस वल्गेरिस ते पत्रियां क्यों नहीं निकलती हैं सबकी क्योंकि किड्नी की पत्री या गुर्द्य की पत्री या पित की पत्री एक बहुत सुपरफीशल सिम्टम है हाँ अगर मैं superficial symptom को ना ले और patient के बहुत deep symptom ले अगर dreams नहीं मिल रहे हैं तो और भी deep symptom बहुत सारे होते हैं अगर हम वो लें तो definitely 100% कोई भी रोग हो वो जड़ से ही खत्म होगा तो गाट का साज लगो कितना बड़ा था जी अच्छे इतना बड़ा था अर आमसर निकल गया हुआ अच्छा कितना टाइम में निकल गया लगो कितना अपने लाज कामेरा अच्छा कितना बड़ा निकल गई और जो जादर जो आपको आपको था वो भी बिल्कुल ठीप हो रहा है तो दोस्तों इस दूसरी वीडियों का आपने लेखा कि इस महिला के गाटे सिर्फ दो महीने में ही खत्म हो गई अब इसमें हमने मैडिसिन क्या दी चलिए आपको लिए चलते हैं अपने लैटोप के तरफ चलिए अब हम इनप्रिशन के सिम्टम देखते हैं कि इनको हमने किस सिम्टम के अधार पर दवाए दे तो जब दोस्ते जब मेरे पासे पहले बार आएं और जब रहने अपने सिम्टम बताने शुरू कियें तो शुरू से लेकर लेकर लास्ट तक इनकी आँखों से आस्व प्रफ माने मन नहीं हुए यह लगाता रहें और का झाए रहा धौई है कि मैरा बल्स दुनिए में का आख पीने से कोई नहीं है और गौर्वेशन दकाने मेरे पेड़े कोई नहीं है और इनुन कंतेले कोई हैं और वाधा बास जब घ्रक नहीं होरी हमाने बाए बिद् यह ताह से हमेशा रहे है बिमारी को आता है चलिया हमारे पास दो श्म्टम हो गए उसको लगता था कि दुन्या में अकेलिय है कि एसा हैं नहीं लगी इस दुनिया में बिलकुल अकेला है। हमार दूर से चम्टम था विपिंग टेंदेंसी तेलिंग देखें। विपिंग टेर्फुल मूद टेंदेंसी विपिंग टेलिंग और इल्नेस वेन। यहां भी हमें बहुत अच्छा सिंटम अगर मिल गया। अब हम इसको यहां लगा जाता है। इसमें सिर्फ 10 मेडिसिन है। तो दोस्तो हमारे यहां सिर्फ एक ही मेडिसिन यह आ रही है। इसको हम बोलते हैं पल्से टिला। चलिए अब हम देखते हैं कि यह क्या पल्से टिला फाइब्रोट के जिम्टम को कवर कर रही है। अब का हुलनेकों गली याँ मोस सिर्फ एक है! तो जैसे कि दोस्तों हैं कि हमारा मेडिसिन दीना का जो पीमारी यहां नहीं होता है। पिछीन के नेचर को धहां मेरगता है। पिच्री बार उनक्वी में आद्रीस दैना के हम यह दोगा दाई है। तो किसी भी पिशेंट की कुई भी बी स्जिद्वर नहीं है इसलिए अगर आप कोई भी छेंट्डमर ले रहे हैं तो आप हमेश्ट अंचर swept के रहिए क्योंकि हो सकता है कि वह आपको पर काम करें या ना करें अगर उसको सो लोग ले रहे हैं तो, वो से डो या 5 लूपर काम करेगी, बाकियों लूपर काम नहीं करेगी और हाँ अगर हम अपने इस एक्सपर्ट सिस्टम के दौए अगर आपको मैडिसिन देंगे तो, वो शेरली 100 क्रिशत काम करेगी हमारे पास एक expert system और होता है दोगतों वो है यह इस बिलकुल advance है इसमें जो symptoms हमें यहां नहीं मिलते हैं वो symptoms हम आप ढूंड लेते हैं लेकिन सारे symptoms हमें यहां मिल जाते हैं जैसा कि आपने देखा कि किसी भी patient के लिए कोई भी medicine fix नहीं है यानि कि कहना चाहिए कि अगर आपको बताएं कि फाइबरोड के लिए फ्रेक्सिन समरिकाना लीजिए तो दोस्तो ये एक ऐलोपेथी सिस्टम हो गया अगर हम होपेथिक वे ऐलोपेथी रूल से करेंगे तो हम कभी भी सक्सिसफुल नहीं हो पाएंगे या आपका फाइबरोड नहीं निकल पाएगा और आप और जादा परिशान हो जाएंगे अगर दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि हम आपका टीट्मिंट करें तो आप नीचे दिए गए वाट्सप नमबर पर हमें पोट्टेक्ट कर सकते हैं मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि अगर आपके स्टम्स मैडिसिन दे मैच होंगे तो सोपर्तिशत आपका बच्च दाने के गाठें या अंडे दाने के काठें या कोई भी रोग हो वो सोपर्तिशत खतम होगा अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक कीजिए और शेयर कीजिए हाँ एक बात और अभी जैसे आप सभी लोग के मन में होगा कि ड्रीम्स की इसको की ड्रीम्स को बेसिक करके मेडिसिन क्यों दिया गया तो दोस्तो मनुष formation साथ मंजिल है मारत है जिसमें हम रह रह रहे हैं चोती मंजिल पर कहना चाहिए कि हम साथ के साथ मंजिलो का आपको नाम बताऊ तो आप ज़्याद अच्छे समझपाएंगे हम जिस चोथी मंजल पर रह रहे हैं उसका नाम है चेतन यानि कि कॉंशियस अगर आप तीसरी मंजल पर उतर हैं तो उसको हम कहते हैं अनकॉंशियस दूसरी मंजल पर उतर हैं तो उसको कहते हैं कलेक्टिव अनकॉंशियस और पहली मंजिल पर Cosmic Unconscious दोस्तों Cosmic Unconscious से ड्रिम नहीं आते हैं Collective Unconscious से और आपका Unconscious से ड्रिम आते हैं इसे दरह हम पाँचवी छटी और साथी मंजिल के दर चलते हैं पाँचवी मंजिल का नाम है Super Conscious छटी मंजिल का नाम है Collective Super Conscious और साथी मंजिल का नाम है Cosmic Superconscious तो दोस्तों साथी मंजिल से भी ड्रिम्स नहीं आते हैं ड्रिम्स आते हैं छटी और पांची मंजिल से अगर आप चाहते हैं कि मैं ड्रिम्स के बारे में और चाचा करूँ या ड्रिम्स के बारे में आई हैं या जो भी आप मैडिसिन ले रहे हैं तो परमात्मा करें कि आपका रोक जल्दी से हमेज़े के लिए खत्म हो जाए धन्ये बाद कर दो मैं याए नहें नहेंडे स्फेतान नहें से लिए सक्टेतान दित honorary जाए तो